Hello friends, welcome to JANI TALKS. तो दोस्तों HP police constable exam हो गया है। उम्मीद करता हूं दोस्तों आप सभी का एग्ज़ाम अच्छा गया होगा। तो हमारे पास प्रश्न पत्र जो है वो पहुंच चुका है। बी सीरीज़ का ये प्रश्न पत्र आपके सामने है और दोस्तों हम पूरा पेपर आज सॉल्व करने जा रहे हैं। तो जल्दी से वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को भी अवश्य सब्सक्राइब कर दें। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों पहले प्रश्न से ही। पहला प्रश्न है, which among the following state of India has the largest coal reserve. तो आपको बताना है भारत के कौन से राज्य में कोयले के सबसे बड़े भंडार मौजूद हैं। तो दोस्तों सबसे बड़े कोयले के जो भंडार हैं वो हैं दोस्तों झारखंड राज्य में। तो ऑप्शन डी जो है वो इसका सही हो जाएगा, झारखंड इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, the soil are mostly confined to river basin and coastal plains of India. तो दोस्तों डैश डैश प्रकार की मिट्टी भारत की अधिकतर नदी घाटियों व तटीय मैदानों में पाई जाती है। तो वह पाई जाती है दोस्तों जो जलोढ़ मृदा होती है, एलुवियल सॉइल होती है। तो इसका ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा, एलुवियल सॉइल। अगला प्रश्न है दोस्तों, which of the following groups of river originate from the Himachal mountain. तो आपको बताना है इनमें से कौन सी नदियों का जो समूह है दोस्तों वो सभी हिमाचल से निकलती हैं। दोस्तों इन ऑप्शन में से जो ऑप्शन ए है वो सही हो जाएगा। ब्यास, रावी वो चिनाब जो है दोस्तों यह हिमाचल से निकलती हैं, तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट हो जाएगा। बाकी ऑप्शन बी में दोस्तों झेलम जम्मू कश्मीर में है और बाकी यहाँ भी, और यहाँ पर सतलुज जो है वो मानसरोवर से निकलती है। अगला प्रश्न है, in which state do the monsoon arrive first. तो किस राज्य में मानसून सर्वप्रथम पहुँचता है? तो सबसे पहले पहुंचता है दोस्तों मानसून केरला में। तो ऑप्शन डी सी जो है सही हो जाएगा, केरला में पहुंचता है सबसे पहले मानसून। अगला प्रश्न है दोस्तों, Larji hydro electric power project is made on dash dash river. तो लारजी जो हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट है ये बनाया गया है दोस्तों कुल्लू ज़िले में और ब्यास रिवर पर है। तो ऑप्शन इसका डी जो है वो सही हो जाएगा। 126 मेगावाट की है दोस्तों यह परियोजना। अगला प्रश्न है, which cultural festival is celebrated at Varanasi of the hills और छोटी काशी। तो दोस्तों पहाड़ों की वाराणसी या फिर छोटी काशी जो है वो कहा जाता है मंडी को, और दोस्तों मंडी में मनाया जाता है दोस्तों महाशिवरात्रि। तो इसका ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा। जो महाशिवरात्रि है दोस्तों इसको अंतर्राष्ट्रीय दर्जा भी प्राप्त है मंडी की शिवरात्रि को। अगला प्रश्न है, a seen in recent news. तो आपको बताना है दोस्तों वर्तमान में समाचारों में वर्णित ई दाखिला पोर्टल किस क्षेत्र के साथ संबंधित है। तो दोस्तों ई दाखिला पोर्टल जो है ये संबंधित है उपभोक्ता शिकायतों से, यानी कि कंज्यूमर कंप्लेंट्स। तो ऑप्शन इसका बी सही हो जाएगा। और दोस्तों ये जो पोर्टल था यह हुआ था, शुरू हुआ था यानी कि राजस्थान में। अगला प्रश्न है दोस्तों ये जो है यह अगला प्रश्न है, fraction of Rajya Sabha member retire after every two years. तो दोस्तों राज्यसभा के प्रत्येक दो वर्ष की अवधि के उपरांत आपको बताना है कितने जो सदस्य हैं वो सेवानिवृत्त हो जाते हैं। तो दोस्तों ये होते हैं one by third, one by third सदस्य जो हैं दोस्तों वो एवरी सेकेंड ईयर रिटायर हो जाते हैं। तो इसका ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा, वन बाई थर्ड। अगला प्रश्न है, Jallianwala Bagh massacre took place on the festival day of. तो जलियांवाला बाग हत्याकांड दोस्तों आपको बताना है किस त्यौहार के दिन घटित हुआ था। तो ये हुआ था दोस्तों तेरह अप्रैल को, तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस यानी कि बैसाखी के दिन। तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, which movement is known as August movement Kranti. तो किस आंदोलन को अगस्त क्रांति के नाम से जाना जाता है? तो अगस्त क्रांति के नाम से जाना जाता है दोस्तों भारत छोड़ो आंदोलन को। तो ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा, उन्नीस सौ बयालीस में शुरू हुआ था ये आंदोलन। अगला प्रश्न है, the non cooperation movement was suspended in. असहयोग आंदोलन को किस वर्ष निलंबित कर दिया गया था? तो दोस्तों ये शुरू हुआ था उन्नीस सौ बीस में और इसको निलंबित कर दिया गया था उन्नीस सौ बाईस में जब चोरा चोरी की घटना घटित हुई थी। तो ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा उन्नीस सौ बाईस। अगला प्रश्न है, Pir Panjal range is located in which which neighbouring state of Himachal Pradesh. तो पीर पंजाल जो पर्वत श्रृंखला है दोस्तों ये है आपको बताना है हिमाचल के किस पड़ोसी राज्य में है। तो ये है जम्मू व कश्मीर में, ऑप्शन सी सही हो जाएगा, जम्मू व कश्मीर में है दोस्तों पीर पंजाल पर्वत श्रृंखला। अगला प्रश्न है, which is the name of the highest mountain in India. Bharat की सबसे ऊंची चोटी का क्या नाम है आपको बताना है। तो सबसे ऊंची चोटी दोस्तों वैसे केटू है, गॉडविन ऑस्टिन, लेकिन इन ऑप्शन में से इसका ऑप्शन कंचनजंगा जो है वो सही हो जाएगा। ये है दोस्तों सिक्किम में और इसे क्वीन ऑफ हिमालयाज भी कहा जाता है। ये प्रश्न हमने करवाया है कई बार आपको। स्टेट एनिमल ऑफ हिमाचल प्रदेश, तो आपको बताना है हिमाचल प्रदेश का राज्य पशु कौन सा है। काफ़ी आसान प्रश्न था दोस्तों। पेपर जो है वो बिल्कुल मॉडरेट लेवल का आया है, कोई भी इसमें इसे टफ नहीं कह सकते हैं। पेपर जो है काफ़ी इजी टू मॉडरेट आया था और इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हिम तेंदुआ, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों जितना इजी पेपर होता है मेरिट उतने ज़्यादा हाई जाने के चांसेस होते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, which is the biggest natural lake in Himachal Pradesh. तो दोस्तों आपको बताना है सबसे बड़ी प्राकृतिक झील कौन सी है, तो वो है रेणुका झील, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। ये है आपके सिरमौर डिस्ट्रिक्ट में। अगला प्रश्न है, Shimla was declared as a summer capital of British India in year. तो दोस्तों जो आपको बताना है किस वर्ष शिमला को ब्रिटिश भारत की ग्रीष्मकालीन राजधानी घोषित किया गया था, तो ये घोषित किया गया था अठारह सौ चौंसठ में। ऑप्शन जो बी है वो सही हो जाएगा अठारह सौ चौंसठ में, और यह घोषित किया गया था दोस्तों लॉर्ड लॉरेंस के द्वारा। और दोस्तों यहाँ से मैथ के प्रश्न शुरू हुए हैं। मैथ और रीजनिंग जो है दोस्तों हम सबसे लास्ट में करेंगे, पहले जो जीके, इंग्लिश और हिंदी के सेक्शन है इसको हम सॉल्व कर लेते हैं। तो ये साइंस का प्रश्न है दोस्तों, ओमेगा 25 प्रश्न से omega three fatty acid is not found in. तो दोस्तों ओमेगा थ्री जो फैटी एसिड है यह नहीं पाया जाता है, तो इसका ऑप्शन जो दोस्तों इसमें डी है वो सही हो जाएगा। सलाद पत्ता में नहीं पाया जाता है, बाकी फिश ऑयल, वॉलनट्स और फ्लैक्स सीड में पाया जाता है। ऑप्शन डी इसका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, mirage can most likely to be associated which of the following phenomenon. तो मृग तृष्णा जो है दोस्तों ये संबंधित है रिफ्रैक्शन से, तो इसका ऑप्शन जो बी है वो सही हो जाएगा, रिफ्रैक्शन से संबंधित है मिराज। अगला प्रश्न है, BCG is used to prevent. तो आपको बताना है बीसीजी का टीका किसे रोकने में सहायक है। तो ये लगाया जाता है दोस्तों ट्यूबरक्लोसिस, तो ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा ट्यूबरक्लोसिस को रोकने के लिए। बीसीजी की फुल फॉर्म होती है बैसिलस कैलमेट ग्यूरिन। अगला प्रश्न है, colour of light which deviates the least and most. तो आपको बताना है दोस्तों किरणों के जो रंग सबसे कम वो अधिक विचलित होते हैं। तो दोस्तों सबसे कम विचलित होता है लाल रंग और सबसे ज़्यादा विचलित होता है बैंगनी रंग। तो इसका ऑप्शन जो दोस्तों ए है वो सही हो जाएगा। आपने विबग्योर पढ़ा होगा, ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा। सबसे कम होता है लाल और सबसे अधिक विचलित होता है बैंगनी। अगला प्रश्न है, which of following is a synthetic drug. इनमें से आपको बताना है कौन सी सिंथेटिक ड्रग है। तो इसमें जो सिंथेटिक ड्रग है दोस्तों वो है हीरोइन। ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, which of following is not a radioactive element. इनमें से कौन सा रेडियोधर्मी तत्व नहीं है। तो दोस्तों इनमें जो रेडियोधर्मी तत्व नहीं है वो है बोरोन। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, बाकी सभी रेडियो एक्टिव एलिमेंट हैं। अगला प्रश्न है, dash dash oil is used in froth flotation process. तो आपको बताना है कौन से तेल का उपयोग प्लवनशीलता प्रक्रिया में होता है। तो ये होता है दोस्तों पाइन ऑयल का, यानी कि चीड़ के तेल का। ऑप्शन सी सही हो जाएगा, चीड़ का तेल। अगला प्रश्न है, सालमोना salmonella typhi bacteria cause life threatening disease of. तो दोस्तों साल्मोनेला जो टाइफी जीवाणु है इससे होता है टाइफाइड। तो ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा, टाइफाइड इससे होता है। अगला प्रश्न है, हिंदी यहाँ से शुरू हुई है दोस्तों, हिंदी सेक्शन। पहला प्रश्न है, आपको संधि का चयन करना है, आपको बताना है शुद्ध संधि, इसमें परीक्षक की संधि क्या होगी। तो परीक्षक की संधि होती है परि प्लस ईक्षक, यानी कि ऑप्शन बी जो है वो इसका सही हो जाएगा, परीक्षक। अगला प्रश्न है, इसमें आपको भाववाचक संज्ञा बतानी है दोस्तों। भाववाचक संज्ञा कौन सी है? तो भाववाचक संज्ञा जो इसमें सही हो जाएगी वो हो जाएगी मिठास। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, मिठास। अगला है, आपको मुहावरा बताना है या फिर लोकोक्ति बताना है, जो अर्थ दिया हुआ है अधगल जग अधजल गगरी छलकत जाए, तो इस मुहावरे का आपको अर्थ बताना है। इसका अर्थ होता है दोस्तों जो छोटे आदमी हैं वो अधिक दिखावा करते हैं, तो ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, शुद्ध वर्तनी का आपको चयन करना है। आपको बताना है इनमें शुद्ध वर्तनी कौन सी है। तो इसमें जो शुद्ध वर्तनी है दोस्तों वो है उत्कंठित। इसका जो ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा। उत्कंठित जो है दोस्तों वो इस तरह लिखा जाता है, तो ऑप्शन बी जो है इसका सही हो जाएगा। ऑप्शन बी आपने याद रखना है। अगला प्रश्न है दोस्तों, शुद्ध शब्द आपको बताना है कंठ जो है वो किस तरह लिखा जाएगा। जो कंठ को सही लिखा जाता है दोस्तों, कंठ की जो सही वर्तनी है तो इसका ऑप्शन जो बी है वो सही हो जाएगा। कंठ को इस तरह लिखा जाता है। अगला है व्याख्या का आपको संधि विच्छेद बताना है। संधि विच्छेद क्या होगा व्याख्या का? तो दोस्तों व्याख्या का जो सही संधि विच्छेद होगा वो होगा बी प्लस आख्या, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, आपको अवकाश का विलोम शब्द बताना है। अवकाश का जो विलोम शब्द हो जाएगा वो हो जाएगा दोस्तों अनवकाश, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा अनवकाश। अगला प्रश्न है, आपको बताना है इसमें कौन सा शब्द दोस्तों संज्ञा है। तो दोस्तों इसमें जो संज्ञा शब्द है दोस्तों वो है प्राथमिक, तो ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा। प्राथमिक जो है ये है एक संज्ञा है। अगला प्रश्न है, आपको बताना है इसमें कौन सा शब्द बिजली का पर्यायवाची नहीं है। तो दोस्तों चपला, तड़ित, चंचला जो है यह बिजली के पर्यायवाची हैं, लेकिन ज्योत्सना नहीं है। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, ज्योत्सना। अगला प्रश्न है, आपको बताना है इसमें कौन सा शब्द जो है वो स्त्री लिंग है। तो दोस्तों माली, चौधरी और खत्री जो है यह पुल्लिंग है, लेकिन धनवती जो है यह है स्त्रीलिंग, तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा, यह है स्त्रीलिंग। अगला है, आपको उत्थान का विपरीतार्थक शब्द बताना है। उत्थान का जो विपरीतार्थक हो जाएगा वो हो जाएगा दोस्तों पतन, तो इसका ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा, पतन जो है इसका विपरीतार्थक शब्द हो जाएगा। अगला है, आपको बह का बहुवचन बताना है। तो बह का जो बहुवचन होगा वो होगा बे, तो ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, बे जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, जिसका जन्म पहले हुआ हो तो उसके लिए आपको एक शब्द बताना है। तो जिसका जन्म पहले हुआ हो उसके लिए एक शब्द है दोस्तों अग्रज, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, अग्रज। अगला है, आपको शुद्ध शब्द बताना है, अनुषंगिक किस तरह लिखा जाता है। तो दोस्तों जो अनुषंगिक है वो लिखा जाता है, इसका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, अनुषंगिक जो है वो इस तरह लिखा जाता है। अगला है, आपको इसमें बताना है दोस्तों तीन जो वर्ड हैं वो किस तरह समान हैं, लेकिन एक जो है वो भिन्न है, तो आपको बताना है इनमें से भिन्न कौन सा है। तो दोस्तों अकेला, सुनसान और एकाकी जो है इनका जो मीनिंग होता है वो सेम सेंस में होता है, लेकिन चुपचाप इसमें अलग हो जाएगा, तो ऑप्शन बी इसका करेक्ट हो जाएगा।
अगला है, जिस वस्तु को पाने की इच्छा की जाए तो उसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो उसको एक, उसके लिए एक शब्द होगा दोस्तों अभिष्ट। तो ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, अभिष्ट इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला है दोस्तों, अब आपको यहाँ से इंग्लिश सेक्शन शुरू हुई है, तो यहाँ पर आपको बताना है दोस्तों ये जो तीन बोल्ड लेटर दिए हुए हैं कन्फ्लिक्ट, वायलेट्स और एग्जिस्टिंग, तो इनमें इनको आपको दोस्तों सीक्वेंस में लगाना है। तो दोस्तों इसमें सीक्वेंस में ऐसे होगा, the H P ordinance not only violates granted fundamental rights but in also in दोस्तों conflict with existing personal law. तो इसका ऑप्शन दोस्तों सी जो है वो सही हो जाएगा, इसका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, बी ए सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, इसमें भी आपको चेंज करना है। तो the Supreme Court has been asking states to, दोस्तों इसका यहाँ पर आएगा जस्टिफाई जो है वो यहाँ पे आएगा, और दोस्तों जस्टिफाई यहाँ पे आएगा the Supreme Court has been taking state to justify quantifiable data to, दोस्तों quantifiable data to reservation their level of, sorry दोस्तों यहाँ पे ए, सी जो है यहाँ पे इसके साथ यानी कि इसका ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा। यहाँ पे आएगा दोस्तों फर्स्ट पे आएगा जस्टिफाई और उसके बाद आएगा यहाँ पे प्रोड्यूस और यहाँ पे आएगा रिजर्वेशन। तो इसका ऑप्शन बी सी जो है वो सही हो जाएगा, बी सी ए। अगला प्रश्न है, आपको करेक्ट स्पेलिंग बतानी है हैरासमेंट की। हैरासमेंट किस तरह लिखा जाता है? तो इसका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, H A R A double S M E N T, harassment की ये सही स्पेलिंग हो जाएगी। इसका अर्थ होता है दोस्तों जैसे प्रताड़ित करना, तंग करना, परेशान करना। अगला है आपको कंसेंसस की सही स्पेलिंग बतानी है, कंसेंसस की सही स्पेलिंग बतानी है। तो कंसेंसस की इसमें जो सही स्पेलिंग है दोस्तों ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों कंसेंसस का अर्थ होता है दोस्तों जैसे सहमत होना या फिर आम सहमति, तो इसका ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा कंसेंसस। अगला प्रश्न है, आपको इसमें वॉइस चेंज करना है दोस्तों। जो सेंटेंस दिया हुआ है आपको वो है somebody told me that there had been an explosion in the mall. तो दोस्तों इसका जो चेंज ऑफ वॉइस हो जाएगा वो हो जाएगा आई वाज, सॉरी दोस्तों, I was told by somebody that there had been an explosion in the mall. तो इसका ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन डी इसका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, इसमें आपको दोस्तों सेंटेंस इंप्रूवमेंट करनी है। जो दो बुढ़े, दो क्वेश्चन है 54 और 55, इसमें वाक्य है दोस्तों, सेंटेंस दिया हुआ है he has fallen out with the girl he wanted to marry. तो दोस्तों फॉलन आउट कभी नहीं होता है, यहाँ पर होगा दोस्तों he has fallen in love.
love with the girl he wanted to marry. तो इसका ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, he has fallen in love with the girl he wanted to marry. अगला है दोस्तों, it is the time that three year old is learning how to read and write. तो दोस्तों it is the time, it is the time, it is the time the three years old, three year old is learning how to read and write. तो आपको बताना है इस वाक्य में सेंटेंस इंप्रूवमेंट क्या होगी। तो दोस्तों इसमें, इसमें जो इम्प्रूवमेंट होगी वो होगी it is the time was learning, इसका सही आएगा क्योंकि इट इज़ द टाइम के साथ दोस्तों वॉज लर्निंग का वॉज का इस्तेमाल किया जाता है, तो इसका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है आपको दोस्तों इसमें अब सिनोनिम बताना है, पीएस का सिनोनिम क्या होगा। तो दोस्तों पीएस जो होता है वो एक संबंधित है धार्मिक से, तो इसका ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा, रिलीजियस इसका सही आंसर हो जाएगा, रिलीजियस। अगला प्रश्न है दोस्तों, रिप्लेनिश का आपको सही मीनिंग बताना है, रिप्लेनिश का सही मीनिंग बताना है, रिप्लेनिश का इसका आपको सही मीनिंग बताना है, तो सिनोनिम बताना है। तो इसका अर्थ होता है दोस्तों भरना या पूर्ण द्वारा से, तो इसका ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा, रिस्टोर जो है इसका सही सिनोनिम हो जाएगा। अगला प्रश्न है, choose the option correct for sentence a hater of knowledge and learning. तो इसके लिए आपको दोस्तों वन वर्ड बताना है, a hater of knowledge and learning. तो इसके लिए वन वर्ड जो होगा वो होगा मिसोलॉजिस्ट, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, मिसोलॉजिस्ट। अगला प्रश्न है, इसमें आपको दोस्तों फिल करना है, फिल ब्लैंक भरना है। In dash dash to picking up milk from the grocery store we also need to get some bread because my cousin ate all of it in past week. तो दोस्तों इन एडिशन टू, इसका यहाँ पर एडिशन का इस्तेमाल किया जाएगा, in addition to picking up milk from the grocery store we also need to get some bread because my cousin ate all of it in past week. Option B correct हो जाएगा। अब दोस्तों अगला प्रश्न है, आपको इसमें direct speech to reported speech में बदलना है, तो इसमें आपको चेंज द नरेशन करना है। बात ये है I am going out tonight Lakshmi said, तो आपको इसका दोस्तों इसको चेंज करना है। तो दोस्तों इसका जो सही change narration, change the narration हो जाएगा वो हो जाएगा Lakshmi said that she was going out that night. तो इसका ऑप्शन जो बी है दोस्तों वो सही हो जाएगा, Lakshmi said that she was going out that night, tonight को दैट नाइट में बदला जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, the king ordered that they should celebrate their victory. तो आपको बताना है इसका चेंज द नरेशन क्या होगा। तो दोस्तों इसका जो चेंज द नरेशन होगा वो होगा the king ordered that they should celebrate their victory. तो इसका होगा the king द दोस्तों इसका होगा the king said we should celebrate our victory. तो इसका ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अगला है दोस्तों ये जो हाईलाइटेड वर्ड है इज हैपनिंग टू, दोस्तों आपने बताना है इस यहाँ पे कौन सा करेक्ट इसमें जो ऑप्शन दिए हुए हैं इनमें किसका इस्तेमाल किया जाएगा। तो सेंटेंस है everything is funny as long as it is happening to somebody else. तो यहाँ पर दोस्तों इज हैपनिंग टू का इस्तेमाल किया जाएगा, ऑप्शन डी इसका करेक्ट हो जाएगा। Option D everything is funny as long as it is happening to somebody else, तो ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, आपको इसमें जो ईडियम दी हुई है इसका करेक्ट मीनिंग बताना है। Everyone likes her since he always remains in high spirit. तो आपको जो हाई स्पिरिट है इसका बताना है दोस्तों सही मीनिंग क्या होगा या फिर ईडियम का मीनिंग क्या होगा। तो इसका होगा दोस्तों इन हाई स्पिरिट यानी कि चीयरफुल, ऑप्शन बी यहाँ इसका होता है इन हाई स्पिरिट चीयरफुल या फिर काफ़ी ज़्यादा खुशी, तो इसका ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा। अगला है दोस्तों he was a king who ruled his subjects with a high hand. तो दोस्तों आपको बताना है विद ए हाई हैंड का इसका जो मीनिंग होगा वो क्या होगा। तो इसका जो सही मीनिंग हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्रेसिवली, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों इसका विद ए हाई हैंड यानी कि काफ़ी अधिक पावर होना और उसका ज़रा दमन करना, यानी कि जैसे यहाँ पर वाक्य है he was a king who ruled his subjects with a high hand, यानी कि वो शासन कर, राजा जो है वो अपना फ़ायदा उठाता है, यानी कि इस वाक्य में ऑप्रेसिवली का सही प्रयोग हो जाएगा। तो दोस्तों अब रीजनिंग और मैथ के सेक्शन बचे हैं, तो इस पार्ट में दोस्तों हम इतना ही डिस्कस करते हैं और थोड़ी ही देर में दोस्तों आपके समक्ष हम रीजनिंग और मैथ सेक्शन को सॉल्व करके आपके सामने पेश कर देते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों बाय, और वीडियो को लाइक कर देना दोस्तों और अपने दोस्तों सभी दोस्तों में शेयर कर दीजिए इस वीडियो को। Thanks for watching, God bless you all.